नव भारत समाचार काशिपूर से आशा रावत की रिपोर्ट काशिपूर में तीन दिन पूरवे 5 वर्षी अबालक की घर में संदिख्ध परिस्थितियों में मौत के मामले में पोस्ट मातम रिपोर्ट में हत्या का खुलासा हुआ है इसके बाद पुलिस ने मृतक मासूम की दादी जाइदा की तहरीर पर हत्यारे पिता के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर उसे गिरफतार कर लिया है हत्यारे पिता को पुलिस ने न्याईले भीज दिया है बता दे की काशिपुर के मोहला बासवारा निवासी मुहम्मद सलीम का अपनी पत्मी से तलाग हो गया था जहां पिता और पुत्र भर में रहते थे की तीन दिन पूर देर रात मुहम्मद सलीम के पांच वर्षिय पुत्रा दिल की संदिख्ध परिस्थिति में मौत हो गई बच्चे की मौत के बाद पिता मौके से फरार हो गया था जिसके बाद पुलिस ने शब को कबजे में लेकर पोस्ट माटम के लिए भीज दिया था पोस्ट माटम रिपोर्ट में मासूम की मौत की वजह का खुलासा हुआ ASP राजेश भट ने बताया की मासूम के हत्यारे को गिरफतार कर लिया गया है और न्यायाले भीज दिया है इसके पिता को पकड़ लिया गया है और आज इसको ने लेकर समझ फिष्क किया जा रहा है क्या करण रहा है देखे बेसिकली इसका फादर है वह शराब पीता है नशा करता है इसका यह कहना है कि बच्चा शैतानी कर रहा है कि आपके ने समय गुष्टे में आखर के उसके जारा उसको पीटा गया तो उसका सर पटक गया इस कारण से उसकी टैप हो गई अभी उसमें इन्वेस्टिकेशन चल रही है कि उसकी बातों में कितने सक्टेता है कि खिलाल जो आपास के लोग के लोग के लोग के उनके बयान लेकर की नहीं है कि समय कंट्रों इसको दर्सक्राइब करें